StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों, इतिहास किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का एक बड़ा ही क्रूशियल कंपोनेंट रहता है, खासकर यूपीएससी और स्टेट सिविल्स एग्जाम का। अगर हमने इतिहास को अच्छे से पढ़ना है तो इसके अलग-अलग कंपोनेंट्स को भी करना ज़रूरी है। So as you people know कि एंशिएंट, मिडीवल और मॉडर्न history हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है। और ancient history में कई बार बच्चे ये समझ नहीं पाते कि इसमें से कौन सी चीज़ें हमें पढ़नी चाहिए या कौन सी छोड़नी चाहिए। ये बात हमें पता लगती है पिछले साल के दिए गए प्रश्नों को अगर हम अच्छे से एनालाइज करें तो उससे पता लगता है कि प्राचीन भारतीय इतिहास के वो कौन से पोर्शंस हैं जिस पर हमें एक्स्ट्रा एम्फेसिस देना चाहिए। और जैसा कि आप जानते हैं कि based on those questions we have identified that Buddhism and Jainism ये बड़े ही क्रूशियल पार्ट है हमारे प्राचीन भारतीय इतिहास की नॉलेज को लेकर। सो, हमने जैनिज्म की वीडियो को आपके साथ साझा किया था, तो आज की उसी कड़ी में एक दूसरी वीडियो आज हम जोड़ रहे हैं जिससे कि जैनिज्म के साथ साथ Buddhism के धर्म के बारे में भी आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पता लगेंगे, राइट। तो हमने बेसिकली इस टॉपिक को प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बेसिस पे डिवाइड किया है और किस प्रकार से डिवाइड किया है, इस तरह से कि बेसिकली हम Buddhism किस तरह से संस्थापना इसकी हुई, Gautama Buddha का क्या इतिहास रहा था, जैसे हमने महावीर जैन के बारे में पढ़ा था तो Gautama Buddha का क्या इतिहास रहा था उसको हम समझेंगे। इसी के साथ साथ जो Buddhism में अलग-अलग कॉन्सेप्ट्स हैं, चाहे वो अष्टांग मार्ग हो, मध्य मार्ग हो, राइट, ये सारी चीज़ें के बारे में हम जाएंगे। फोर नोबल ट्रुथ्स ये क्या थे, we will understand that. Buddhist literature में इन्हीं कॉन्सेप्ट्स के बारे में हमें पता लगता है, so we will understand important Buddhist literature as well. इनकी भाषा क्या थी, इनके नाम क्या थे, किनके द्वारा इनको कंपाइल किया गया था, ये क्रूशियल कंपोनेंट बनता है। बुद्धिस्ट काउंसिल भी हुए थे, वो भी हम देखेंगे इसी सेशन में। इसी के साथ साथ Buddhism के अंदर कुछ मेजर सेक्ट हैं, महायान क्या था, हीनयान क्या था, थेरावादा Buddhism क्या है, नवयान Buddhism क्या है, we will understand that as well. ठीक है, इसके ऊपर भी सवाल पूछ लिए जाते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज जो बुद्धा के साथ जुड़ी हुई हैं, हाँ, या फिर आप कह सकते हैं कि बोधिसत्वा, इस कॉन्सेप्ट को भी हम समझेंगे। ठीक है, और इस कॉन्सेप्ट के साथ साथ Gautama Buddha के जो बहुत इंपॉर्टेंट मुद्राएं हैं, जिनका एक सिंबल है, जिनका एक मीनिंग है, उसको भी हम जरूर देखेंगे। इसी के साथ साथ बौद्ध धर्म किस प्रकार से डिक्लाइन हुआ, इसके ऊपर भी हम पूरा ध्यान देंगे। सो, आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको मैं बता दूं कि ये सेशन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है और अगर आप इस सेशन के पीडीएफ को चाहते हैं जो कि आपकी रिविजन में बहुत ज़्यादा मदद कर सकता है, तो मेरे साथ मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज़रूर जुड़िए जिसका नाम है चंदन लर्निंग। टेलीग्राम पे आपको सिर्फ सर्च करना है चंदन लर्निंग विदाउट स्पेस, तो आप इस टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। और इंस्टाग्राम पर मेरे साथ ज़रूर कनेक्टेड रहिए क्योंकि वहाँ पर मैं exam relevant material in a very interesting way रोज़ के रोज़ या ऑफन मतलब रेगुलर टाइम पर शेयर करता रहता हूँ। ठीक है, हैविंग सेड that इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले Buddhism के बारे में मैं आप सबके साथ कुछ बेसिक फैक्ट्स शेयर करना चाहता हूँ। ये फैक्ट्स दोस्तों पता रहने चाहिए क्योंकि आप में से जो बच्चे एग्ज़ाम की या इस यूपीएससी जैसी परीक्षा की तैयारी शुरू कर रहे हैं तो ये फैक्ट्स आपके मेंस का फॉडर बन सकते हैं, ठीक है? Buddhism आपको पता होना चाहिए कि ये दुनिया का सबसे मतलब one of the major religion है। हम सब जानते हैं कि क्रिश्चियनिटी सबसे बड़ा रिलीजन है, सबसे ज़्यादा लोग क्रिश्चियनिटी को फॉलो करते हैं, फॉलोड बाय इस्लाम, उसके बाद हिंदुइज्म, सिखिज्म, ये सब रिलीजन आ जाते हैं। अगर Buddhism की बात करें तो ये भी one of the major religion in the world है। इसका ओरिजिन आप सब जानते हैं कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट से हुआ, ठीक है। Gautama Buddha नेपाल के क्षेत्र में उनका जन्म हुआ था और वहां से उन्होंने प्रचार करते हुए भारतीय सब कॉन्टिनेंट के एक बहुत बड़े हिस्से में बौद्ध धर्म, बौद्ध बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई दार्शनिक चीजें इनको प्रोपगेट किया था, राइट। तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट से स्टार्ट होते होते ये ईस्ट एशिया जैसे कि जापान, वहां पर आप जानते हैं कि जी सेवन समिट भी हो रहा है और अभी हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने वहां पर जब विजिट किया तो इस बात को समझते हुए कि बौद्ध धर्म में मान्यता रखने वाले जापान में बहुत सारे लोग हैं, तो उन्होंने Gautama Buddha की कई बातों को वहां पर उनका वर्णन करते हुए भारत और जापान के लोगों के और कल्चर की जो सिमिलैरिटीज हैं उसको भी हाईलाइट किया। तो आप समझ सकते हैं कि इंडिया से शुरू होता हुआ ये ईस्ट एशिया और साउथ ईस्ट एशिया के कई सारे कंट्रीज के बीच में हमें Buddhism फैला हुआ दिखता है, स्प्रेड हुआ नजर आता है। ओरिजिन की अगर हम बात करें तो बौद्ध धर्म जैन धर्म की तरह ही इसकी कहानी शुरुआत, कहानी की बेसिकली शुरुआत होती है कि किस प्रकार से एक युवराज, शाक्य वंश के युवराज सिद्धार्थ, इनको जीवन के सत्य को जानने की एक जिज्ञासा पैदा होती है। इस जिज्ञासा के चलते वो अपने महल और शाही जो सुविधाएं हैं उनके पास उनको त्याग कर देते हैं और सिद्धार्थ से वो बुद्ध में परिवर्तित हो जाते हैं, राइट। तो जितने ट्रेडिशंस, बिलीफ्स और प्रैक्टिसेस हैं Buddhism की, ठीक है, तो वो Gautama Buddha के साथ जुड़ी हुई हैं, उन्हीं की प्रीचिंग्स के साथ जुड़ी हुई हैं। और दुनिया में मैंने आपको बताया कि ये काफी इंपॉर्टेंट रिलीजन है, तो ये भी जान लो कि दुनिया का फोर्थ लार्जेस्ट रिलीजन माना जाता है, ठीक है। क्रिश्चियनिटी, इस्लाम और हिंदुइज्म के बाद Buddhism is the fourth largest religion in the world. दुनिया की सात, लगभग लगभग सात परसेंट पॉपुलेशन जो है वो बौद्ध धर्म में विश्वास रखती है, राइट। और इंडिया की पॉपुलेशन की अगर हम बात करें तो पॉइंट सेवन परसेंट पॉपुलेशन इंडिया की बौद्ध धर्म को मानती है, ठीक है। इनमें से ज्यादातर जो बौद्ध धर्म में विश्वास रखने वाले लोग हैं वो महाराष्ट्र में हैं। कमेंट में मुझे जरूर बताइए कि ऐसी कौन सी चीज या ऐसी कौन सी एक लैंडमार्क इंसिडेंट इंडिया की history में हुआ था जिसकी वजह से Buddhism को मानने वाले ज्यादातर लोग इंडिया में महाराष्ट्र में पाए जाते हैं। मुझे अच्छा लगेगा अगर आपने इसको करेक्टली आइडेंटिफाई किया, क्योंकि आगे जाकर सेशन में आपको ये बात वैसे भी पता लग जाएगी, ठीक है। अब देखो दोस्तों, हमने बौद्ध धर्म को समझना है। समझने से पहले एक थोड़ी सी डिविएशन लेना मैं चाहता हूं, क्योंकि मेरा कर्तव्य है बीइंग अ फैकल्टी कि आपको कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दूं जिससे कि आप अपनी तैयारी के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस ले सकें और वो डिसीजंस इन्फॉर्म्ड डिसीजंस हो।
देखो दोस्तों, कोचिंग इंपॉर्टेंट है। एग्जाम की तैयारी आप खुद भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें कई सारे मुद्दे आते हैं, जैसे कि आपको कोई फीडबैक देने वाला नहीं होगा, कोई डाउट आता है तो उस डाउट को किससे पूछें, इसके बारे में कई बार क्वेश्चन मार्क रहता है, राइट। आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करते रहेंगे, लेकिन जब कोई बताएगा ही नहीं कि इसमें क्या इंप्रूवमेंट की जा सकती है, आप कैसे जानेंगे कि क्या करना है। तो ऐसे में कोचिंग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अब कोचिंग कई तरह की है। टीम StudyIQ ने भी एक बैच स्टार्ट किया है जो कि आपको UPSC ias की तैयारी के लिए कोच करेगा। इस बैच की खास बात यह है कि ये प्रीलिम से लेके इंटरव्यू तक सभी स्टेजेस को कवर करती है। इसमें ऐसा नहीं है कि आपका सिर्फ फाउंडेशन कोर्स करवा दिया जाता है और फिर वेट की जाती है कि कब Prelims की नोटिफिकेशन आए और आपसे अलग से चार्ज मांगा जाए फॉर द क्रैश कोर्स. नहीं, हम विश्वास रखते हैं कि अगर एक बार आपने इन्वेस्टमेंट अपने आप में कर दी तो उसके बाद क्रैश कोर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलना चाहिए। तो हमारा जो Prelims टू इंटरव्यू बैच है, इसमें फाउंडेशन कोर्स की तैयारी हम जनवरी तक करते हैं, जहां पर हम इंटीग्रेटेड तरीके से सिलेबस के अलग-अलग कंपोनेंट्स को समझते हैं। आपको लाइव क्लासेस आपकी लगेंगी, लाइव क्लासेस में आप डाउट भी पूछ सकते हैं in a respectful and polite way. इसी के साथ साथ आपको मेंटोर्स अलाउड किए जाते हैं, जिससे कि आप अपने टाइम टेबल, स्ट्रैटेजी एटसेट्रा ये सारे मुद्दे उनके साथ साझा करके आ, उनको सुलझा सकते हैं। आंसर राइटिंग इवैल्यूएशन होती है डेली, वीकली रिवीजन रहती है, ताकि आगे बढ़ते समय पर हम पिछली पढ़ी हुई चीज़ों को भूल ना जाएं, उनको रिवाइज करते रहें। Prelims का जब सीजन स्टार्ट होगा तो उसमें देखो क्रैश कोर्स जरूरी होता है। तो पिछले सात आठ महीनों में जितनी भी चीजें हमने पढ़ी हैं उनको हम कंसोलिडेट करेंगे from prelims point of view. इसमें आपको टेस्ट सीरीज भी दी जाएगी without any additional charge, free of cost test series मिलेगी जो जिसमें कि वीडियो सॉल्यूशंस भी रहेंगे। इसी के साथ साथ कंसोलिडेटेड बुकलेट्स होंगी जिसके tables, graphs, pie charts etcetera इन सारी चीजों की मदद से आप बहुत कम समय में बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन को रिटेन करने में सक्षम रहेंगे। मेंस की खास बात यह है कि अगर आपका Prelims 2024 क्लियर हो जाता है, जिसको आप टारगेट कर रहे हैं वो Prelims क्लियर हो जाता है, तो उस केस में मेंस के लिए आपको दिल्ली एनसीआर में रहने का मौका मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट। आपकी पूरा रहने का, खाने पीने, वाईफाई का खर्चा StudyIQ बेयर करेगा। लेकिन कंडीशन ये है, you should be enrolled in P2I batch. ठीक है, उन बच्चों का ये सब चीजें फ्री उनको मिलेगी। ठीक है, आप जानते हैं कि दिल्ली जैसे महंगे शहर में एक महीने का रेंट भी, एक ठीक ठाक कमरे का रेंट भी बारह पंद्रह हजार से कम नहीं होता। तो यहाँ पर वो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिलेगा if you clear prelims exam. Extra attention मिलेगी फैकल्टी मेंबर्स की, आपको मेंस की बेटर तैयारी करवाई जाएगी। और जिन लोगों का मान लो Prelims नहीं भी होता उनको भी ऐसा नहीं कि उनको छोड़ दिया जाएगा, नहीं, उनको वो सारे सोर्सेज मिलेंगे। आपको मेंस का क्रैश कोर्स, मेंस के आंसर एनरिचमेंट प्रोग्राम और बहुत सारी अन्य चीजें, इसकी अच्छी तैयारी आपकी करवाई जाएगी। ठीक है, ये सारे फीचर्स P2I में हैं और इंटरव्यू में भी रेलेवेंट टू दी पॉइंट आपको गाइडेंस दी जाएगी और मॉक इंटरव्यूज भी होंगे। ठीक है, तो बेसिकली एक बार एनरोल करने पे आपको पूरे के पूरे एग्जाम की कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बस आपने एनरोल करना है और अपने ऊपर विश्वास रखना है, बाकी आप हम पे छोड़ दीजिए, हम आपकी बहुत अच्छी तैयारी करवाएंगे। ठीक है, अब देखो दोस्तों, अच्छा कोर्स है, बहुत सारी चीजें इसमें आपको मिल रही हैं, भारत के टॉप फैकल्टी मेंबर्स आपको इसमें पढ़ा रहे हैं, तो देखो लाजमी सी बात है कि ये थोड़ा महंगा होगा, बट क्योंकि हम विश्वास रखते हैं कि हमने तैयारी को थोड़ा अफोर्डेबल बनाना है, तो इस केस में वी वांट कि आप कुछ अपने पैसे बचा सकें। And if you want certain discount, अपने कुछ पैसे बचाना चाहते हैं तो कोर्स में एनरोल करते समय पर आपको जहां पे कूपन कोड लगाना है वहां पे आपको कोड यूज करना है C S live, C S live ये वाला कोड, इसको यूज करके आप मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट को अवेल कर सकते हैं, कोर्सेज में एनरोल कर सकते हैं और फिर हम आपसे मिलेंगे क्लासेस में। ठीक है, तो एक साल से कम का समय रह गया अगले पेपर में, तो बेटर है कि टाइमली अपनी तैयारी स्टार्ट कर दें। चलिए अब बात करते हैं Buddhism के ओरिजिन, इसकी फाउंडेशन के बारे में। तो भाई देखो दोस्तों, Buddhism का ओरिजिन जो है Gautama Buddha से शुरू हो जाता है। सो Gautama Buddha की अगर हम बात करें तो हमेशा से Gautama Buddha नहीं थे, ये एक समय पर युवराज सिद्धार्थ थे। शाक्य वंश में इनका जन्म हुआ था, इनके पिता थे सुदोधन, राइट, और इनकी मदर थी महामाया, या इनको माया देवी भी कहा जाता था। 567, 567 बीसी के निकट इनका जन्म हुआ था। जन्म की जगह थी लुम्बिनी, ठीक है, जो कि कपिला वस्तु में है, जो आज के प्रेजेंट डे नेपाल के पास पड़ती है। ठीक है, लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ था, नियर कपिला वस्तु, जो कि नेपाल के पास मौजूद है। इनकी मां का चाइल्ड बर्थ के समय पर देहांत हो गया था, यानी कि जब इनका जन्म हो रहा था उस समय पर Gautama Buddha ने जन्म लिया, लेकिन अपनी मां को वो देख नहीं सके। इनकी मां का शिशु के जन्म के समय पर देहांत हो गया, जिसकी वजह से इनकी जो पूरी अपब्रिंगिंग थी, इनका पालन पोषण जो उन्होंने किया वो इनकी मौसी ने किया। ठीक है, इनकी मासी यानी कि इनकी माँ की बहन कौन थी ये? महाप्रजापति, महाप्रजापति गौतमी। ठीक है, महाप्रजापति गौतमी ने सिद्धार्थ गौतम को रेस किया, उनकी अपब्रिंगिंग की, राइट। 16 वर्ष की आयु में प्रिंस सिद्धार्थ का विवाह यशोधरा नाम की एक शहजादी से हुआ, एक राजकुमारी से हुआ, और दोनों का एक पुत्र हुआ राहुल। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि जन्म के बाद सिद्धार्थ, ठीक है, इनको अभी कुछ नहीं पता। एक भविष्यवाणी जरूर की गई थी जिसको लेकर इनके पिता सुधोधन काफी चिंतित रहते थे। भविष्यवाणी ये थी कि सिद्धार्थ एक आम जीवन जीने के लिए नहीं बने। भविष्यवाणी ये थी, एक प्रोफेसी थी, उसमें लिखा था कि ये एक संत का जीवन जिएंगे, महलों की ऐशो आराम से बहुत ज्यादा आकर्षित नहीं होंगे। तो सुधोधन जी को ये चिंता थी कि कहीं संत का जीवन जीने के लिए ऐसा ना हो कि जो साम्राज्य है वो साम्राज्य का कोई उत्तराधिकारी ना हो। तो इसी के चलते उन्होंने बहुत ही एक प्रोटेक्टिव फादर की तरह अपब्रिंगिंग की थी सिद्धार्थ की, और कोशिश की थी कि जीवन के दुख इनको नजर ना आए, इनको सिर्फ महल के ऐशो आराम दिखें, जिससे कि ये महल की ही जीवन में आगे बढ़ने के लिए तैयार हों, एक राजा बनने के लिए तैयार हों। लेकिन नियति को कुछ और ही मंजूर था।
एक दिन सिद्धार्थ अपने रथ पर सवार वो एक भ्रमण करना चाहते थे अपनी टेरिटरी का। जब ये भ्रमण कर रहे थे तो वहाँ पर इनको ऐसे चार दृश्य नजर आए जिन्होंने इनके पर्सपेक्टिव को, इनके जीवन को लेकर नजरिए को हमेशा हमेशा के लिए बदल दिया। इन्होंने एक वृद्ध व्यक्ति देखा। वृद्ध व्यक्ति को देखकर जब ये विचलित हुए, इनको ये आभास हुआ कि हम जो पैदा हुए हैं आज नहीं तो कल हमने वृद्ध होना है, ठीक है, उम्र बढ़ेगी, हम वृद्ध होंगे, हमारे शरीर में कष्ट आएगा, बीमारियाँ आएँगी, ठीक है। तो जीवन सिर्फ फूलों का या पुष्पों का एक सिंहासन नहीं है, उससे बहुत बढ़कर है। उसके बाद उन्होंने एक बीमार व्यक्ति देखा। इस चीज ने भी उनको आभास दिलाया कि our body is vulnerable to diseases, ठीक है, दुख और कष्ट हैं। उसके बाद एक मृत व्यक्ति देखा जिससे उनको अपनी क्षणिक होने का एहसास हुआ, ठीक है, हम सब शाश्वत नहीं है, यानी कि we can not live an eternal life. आज जो पैदा हुआ है वो आज नहीं तो कल इस दुनिया को छोड़कर जाएगा। तो इस शव ने उनको इस बात का आभास दिलाया, ठीक है। और उसके बाद उन्होंने एक साधु देखा। साधु बहुत ही शांत था, जीवन में बहुत दुख थे, बट साधु अपनी साधना में विलीन था, ठीक है, जीवन के या मटीरियलिस्टिक चीज़ों में उनका कोई इंटरेस्ट नहीं था। तो ये सारे दृश्य देखकर उनको ये रियलाइज हुआ कि मटीरियलिज्म से बाहर निकल के अगर हम जिस कारण से मेरा जन्म हुआ है उसको अगर मैं समझ लूँ, शांति उसमें है, अपने जीवन के पर्पस को समझने में शांति है। तो उनका पूरा का पूरा ध्यान जो वर्ल्डली लाइफ है, मटीरियलिज्म के जीवन है, उससे हट गया। तो जो नियति ने लिखा था, जो भविष्यवाणी की गई थी, वो कहीं ना कहीं सच हो गई। उनतीस साल की आयु में इन्होंने महलों के ऐशो आराम को त्याग कर सत्य को ढूँढने में अपने जीवन को समर्पित कर दिया। सात साल तक इन्होंने जगह-जगह भ्रमण किया, कोशिश की कि वो जीवन का सत्य इनको मिल पाए, और अल्टीमेटली बोध गया, जो आज के समय में बिहार में एक जगह है, बोध गया के बोधि ट्री के नीचे, बोधि वृक्ष के नीचे इन्होंने बैठकर तपस्या की और वहाँ पर इनको मिला निर्वाण, यानी कि ultimate enlightenment. So Gautam Buddha, he received, he attained an ultimate enlightenment while he was sitting under Bodhi tree in Bodh Gaya, which is located at present day Bihar, right? तो यहाँ पर इनकी उम्र लगभग 35 वर्ष की थी, तो 35 वर्ष की आयु में इनको एनलाइटनमेंट मिली और इस पर्टिकुलर क्षण में, इस क्षण में सिद्धार्थ, युवराज सिद्धार्थ परिवर्तित हो गए Gautama Buddha में, ठीक है, बुद्ध बन गई है, ठीक है। बुद्ध का मतलब जिसने उस अल्टीमेट सत्य को ग्रहण कर लिया हो, बुद्धि मिल गई हो, तो वो the enlightened one is known as Buddha, ठीक है। तो Gautama Buddha अब सिद्धार्थ से Gautama Buddha बन चुके हैं और यहीं से हमारा Buddhism का एक चैप्टर शुरू हो जाता है। हमारे प्राचीन भारत के इतिहास में बौद्ध धर्म या Buddhism, ठीक है, बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई दार्शनिक सिद्धांत भी प्रचलित होना शुरू हो जाएँगे, ठीक है। सो एनलाइटनमेंट अटेन करने के बाद ऐसा नहीं है कि वो एनलाइटनमेंट, वो जो ज्ञान, वो जो विजडम इन्होंने अटेन किया है वो सिर्फ अपने पास रखेंगे, उसका प्रचार करेंगे ये। उनको पता है, उनको समझ आ गई थी कि उनका जन्म किस वजह से हुआ है, किस लिए हुआ है, इसी एनलाइटनमेंट को दुनिया में फैलाने के लिए हुआ है। तो क्या करेंगे, उन्होंने पहला सरमन दिया अपना, ठीक है, he delivered his first sermon. कहां पे दिया? सारनाथ में। सारनाथ आज की डेट में बनारस यानी कि वाराणसी के पास पड़ता है। वाराणसी की मिट्टी की बात ही कुछ और है, ठीक है, ये साधुओं का, संतों का, पीरों पैगंबरों की भूमि है और यहाँ पर Gautama Buddha ने भी अपना पहला सरमन यानी कि उपदेश दिया था, ठीक है, जो उनको एनलाइटनमेंट मिली थी उसका पहला उपदेश उन्होंने सारनाथ में दिया था। अगले 45 वर्षों तक उन्होंने धर्म प्रचारक का जीवन व्यतीत किया और जगह-जगह अलग-अलग हिस्सों को, भारत इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अलग-अलग हिस्सों में माइग्रेट करते हुए एक प्रीचर की तरह उन्होंने जो अपनी एनलाइटनमेंट वाली बुद्धि है उसको फैलाया लोगों के बीच में, ठीक है। सो अपने जीवन में कई सारी जगहों को इन्होंने विजिट किया और इसमें आपकी नॉलेज के लिए दोस्तों मैं बता दूं कि क्योंकि इनका जन्म नेपाल के पास हुआ, बनारस के पास इन्होंने पहला सरमन दिया, ठीक है, और बोध गया में इनको निर्वाण की प्राप्ति हुई, ठीक है, वो सिद्धार्थ से बुद्ध बने। तो ज़्यादातर इनकी जो मूवमेंट्स रही हैं अपने जीवन, अपने लाइफ टाइम में, वो ईस्टर्न इंडिया के हिस्सों में रही है, ठीक है। इस बात को याद रखना, कई तरीके के एमसीक्यूज को सॉल्व करने में ये मदद कर सकती है। मैं आपको एक एग्जाम्पल भी दूंगा, एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को केवल इतनी नॉलेज के बेसिस पे भी सॉल्व किया जा सकता था, ठीक है। तो अपने जीवन में, अपने लाइफ टाइम में वो बनारस, राजगृह, श्रावस्ती, वैशाली, नालंदा और पाटलिग्राम, जिसको पाटलिपुत्र भी कहा जाता है, उसको विजिट किया था, ठीक है। तो आज की डेट में ये जगह कहाँ कहाँ पे, कौन कौन सी स्टेट्स में है, वो ब्रैकेट में लिख दिया है। और 80 वर्ष की आयु में Gautama Buddha का ये ज्योति ज्योत समा गए थे, महापरिनिर्वाण हो गया, ठीक है। कहां पर हुआ? कुशीनगर में, ये उत्तर प्रदेश में स्थित एक जगह है, ठीक है। अब ये एक लिस्ट है दोस्तों अलग-अलग जगहों की जहां पे Gautama Buddha ने प्रचार किया था अपने धर्म का। अब इस लेक्चर में क्योंकि हम रिवीजन कर रहे हैं तो ये इतना स्कोप नहीं है कि मैं इस हर जगह की सिग्निफिकेंस आपको बता सकूं, लेकिन अगर आप सिग्निफिकेंस जानना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना, आपको मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है which is which goes by the name of Chandan learning. आप इस क्यूआर कोड को भी स्कैन कर सकते हैं। वहां पर मैंने एक पीडीएफ डॉक्यूमेंट आपके साथ शेयर किया है जहां पर इस हर जगह, ये जो मैंने जगह यहां पर लिस्ट में डाली है, इनकी Gautama Buddha के साथ क्या सिग्निफिकेंस है उसको विस्तार में थोड़ा सा एक्सप्लेन करके रखा है। अब बात करते हैं बौद्ध धर्म में मुख्य teachings के बारे में, ठीक है, जो शिक्षाएं बौद्ध धर्म में चलती थी उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले यहां पर बात होगी चार आर्य सत्यों की, ठीक है, फोर नोबल ट्रूथ्स के बारे में यहां पर बात होगी। ये फोर नोबल ट्रूथ्स ये बौद्ध धर्म का सबसे कोर, सबसे बेसिक प्रिंसिपल बनाते थे। दीज फोर ट्रूथ्स आर कि जीवन में दुख है, ठीक है, जीवन है तो दुख भी होंगे। दुख का जो ओरिजिन है, ठीक है, ठीक है, दुख का जो ओरिजिन है, तो truth of knowing that origin, that is also part of four major truths. ठीक है, अब इस ओरिजिन को या इस सफरिंग को, इस दुख को खत्म कैसे करना है वो जानना is also part of this four major truths. And ultimately, ठीक है, द पाथ, वो मार्ग जिससे ये दुख खत्म हो सकता है, that is also the part of four major truth. ठीक है, तो क्या है ये चार नोबल ट्रुथ्स क्या है? दुख, समुदाय, निरोध और मार्ग। दुख यानी कि सफरिंग, समुदाय यानी कि किस प्रकार से ये दुख ओरिजिनेट हुआ, ये दुख आया कहां से, आप इच्छाएं, ठीक है, एग्जाम्पल इच्छाएं, आप UPSC ias की तैयारी करना चाहते हो, ias ऑफिसर बनना चाहते हो, इस वक्त परेशान हो, दुखी हो कि मैं नहीं हूं ias, ठीक है, तो आपका जो ओरिजिन ऑफ दैट दुख है वो क्या है, आपकी इच्छा। ठीक है, तो समुदाय, ओरिजिन ऑफ दैट दुख। उसके बाद इस दुख को खत्म कैसे करना है उसको कहते हैं निरोध, और जो प्रोसेस है ऑफ दिस निरोध, ठीक है, इस दुख को खत्म करने का प्रोसेस वो है मार्ग। ठीक है, अब इसी मार्ग के अंदर आठ बातें, आठ चीजें बता रखी हैं जिसको अष्टांग मार्ग कहा जाता है। ठीक है, ये आठ चीजें, इसको अष्टांग मार्ग कहा जाता है, इंग्लिश में एट फोल्ड पाथ भी इसको बोलते हैं, राइट। तो बुद्ध के हिसाब से Buddhism में कहा जाता है कि लाइफ में सफरिंग तो बहुत है, ठीक है, लेकिन इस सफरिंग को अगर हमने एंड करना है, ठीक है, तो हमें अष्टांग मार्ग फॉलो करना पड़ेगा। So humans basically they have desires, these desires are the reason behind their sorrows, और इन सॉरोज के चलते ये जन्म और मृत्यु के साइकिल में इस बंधन में बंधे हुए हैं। ठीक है, हम सबको अगर अपनी एग्जाम्पल लें तो हमें पहले टेंशन रहती है कि यार किसी तरह हमें तैयारी कैसे करनी है वो समझ लग जाए, ठीक है, हमें समझ लग गया, उसके बाद हमारा प्री निकल जाए, बस मेंस इंटरव्यू ना भी निकले कोई बात नहीं, प्री निकल जाता है। उसके बाद फिर हम कहते हैं कि यार मेंस भी निकल ही जाए, मेंस निकल जाता है। फिर हम कहते हैं इंटरव्यू यार कॉल आ ही जाए, इंटरव्यू में भी निकल जाए, मेरिट लिस्ट में नाम आ जाए, चाहे इंडियन पोस्टल सर्विस मिल जाए, वो भी चलो हो गया। फिर जब मेरिट लिस्ट में नाम आया तो उसमें इच्छा होती है कि नहीं यार पोस्टल सर्विस नहीं, अब आ ही गए हैं तो ias आईपीएस ही मिल जाए, चलो ias मिल गया, या जिन लोगों को आईपीएस चाहिए वो मिल गया। ये जब मिल गया उसके बाद भी इच्छा खत्म नहीं होती, उसके बाद हम चाहते हैं कि हमारी जो स्टेट है वहां पर हमारी पोस्टिंग हो जाए, ताकि वो जो बगल वाली गली में जो चाचा रहते हैं ना, बार बार पूछते थे कि भैया क्या बना, प्री नहीं हुआ, हमारी बेटे का तो हो गया, ठीक है, हमारे उसका फलाने ढमकाना पता नहीं कौन रिश्तेदार ढूंढ के ले आते हैं जिनका निकला होता है एग्जाम, उनको थोड़ा सा दिखाने के लिए हमारी इच्छा हो जाती है कि हम अपनी स्टेट में अफसर बन जाएं। ठीक है, अब अपनी स्टेट में जब अफसर बन जाते हैं तो फिर इच्छा होती है कि यार प्रमोशन मिल जाए, डीजीपी तक पहुंच जाए, इंटेलिजेंस ब्यूरो के चीफ बन जाए, कैबिनेट सेक्रेटरी बन जाए, वो भी बन जाते तो होता है रिटायरमेंट के बाद प्रधानमंत्री बन जाए। ठीक है, ये इच्छाओं का कोई अंत नहीं है और इच्छाओं दुखों का कारण बनती है। ठीक है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इच्छाएं होनी नहीं चाहिए, इच्छाएं बिल्कुल रखो, लेकिन वो इच्छाएं रखने के साथ साथ फिर जो दुख आएगा उसको झेलने की भी ताकत रखो। ठीक है, और अगर नहीं कर सकते तो फिर तो श्रद्धा में विलीन हो जाओ, उसमें क्या बात है, ठीक है। लेकिन अब Buddhism की बात करते हैं, ठीक है, और आपके लिए मैं यही सजेशन दूंगा कि लाइफ में प्रैक्टिकल रहना, ठीक है। इच्छाएं होनी चाहिए, बिना इच्छा के इंसान आगे बढ़ नहीं पाता। अब इच्छाएं रखोगे तो थोड़ा कष्ट तो आएगा, वो झेलने की हिम्मत भी जरूर रखना। इच्छाएं अगर रखनी है तो उसको झेलने की, दुख को झेलने की हिम्मत जरूर रखना, ठीक है। सो यहां पर क्या बात की जा रही है, इधर यहां पर बात की जा रही है कि सौरव जो है, ठीक है, it is caused by desire. दुख इच्छाओं की वजह से आते हैं और हमें इस संसार में बांध के रखते हैं, ठीक है। तो हम अगर इन इच्छाओं से मुक्ति पा जाएं तो हमें मुक्ति मिल जाएगी, ठीक है, मोक्ष मिल जाएगा। और ये जो अष्टांग मार्ग है यही बताता है कि किस प्रकार से हम इस मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि अष्टांग मार्ग की फिलॉसफी कहां दे रखी है, धर्म चक्र परिवर्तन सुत्त में दे रखी है, ठीक है। ये बुद्धिस्ट लिटरेचर का एक बड़ा ही क्रूशियल पार्ट है, धर्म चक्र परिवर्तन सुत्त, जिसका मतलब है sermon of the turning wheel of law, ठीक है। यहां पर नोबल एट फोल्ड पाथ दिया गया है और इसी के साथ ये जो चार आर्य सत्य भी कहे हैं, फोर नोबल ट्रुथ्स, ये भी धर्म चक्र परिवर्तन सुत्त में ही दिए गए हैं, क्योंकि इन्हीं नोबल ट्रुथ्स में से जो कौन सा ट्रुथ है, ट्रुथ ऑफ मार्ग, ठीक है, इसी मार्ग में अष्टांग मार्ग को विस्तार से समझा रखा है, ठीक है। तो ये अष्टांग मार्ग क्या है इनको समझते हैं, ठीक है। What are these eight noble truths, ठीक है। सो हमें एम्पैथेटिक रहना है, काइंड रहना है, संवेदनशील रहना है, सत्यवादी रहना है और अपनी स्पीच को, जो हमारे मुख से उच्चारण होने वाली बातें हैं वो सच होनी चाहिए, झूठ नहीं होनी चाहिए। इसी के साथ साथ ऑनेस्ट रहो, शांति बनाए रखो और आप ट्रुथफुल और काइंड हो ये आपके एक्शंस में भी दिखना चाहिए। ये नहीं कि मुंह से राम राम और बगल में छुरी, ये चीज नहीं होनी चाहिए। तीसरी चीज है कि जो आपकी जीविका है वो किसी भी जीव जंतु को नुकसान ना पहुंचाए। ऐसी जीविका नहीं होनी चाहिए कि जहां पे आप ह्यूमन ट्रैफिकिंग कर रहे हैं, ठीक है, that is not a way to go, ठीक है। आपकी जीविका जो है वो संसार के उत्थान में कंट्रीब्यूट करनी चाहिए, ठीक है। So you have to find a right livelihood without harming any being, right. इसी के साथ साथ आपके जो यत्न हैं अपने जीवन के पर्पस को ढूंढने के लिए, वो यत्न सही होने चाहिए। There should be right effort for your livelihood and for your purpose of life and you need to exercise self control, ठीक है। आत्मशक्ति इतनी होनी चाहिए कि गलत जगहों पर जो टेम्पटेशन आती है ना उसको रेजिस्ट कर सको। तो आपका एफर्ट सही एफर्ट होना चाहिए। एग्जाम्पल आपके एग्जाम के लिए चीटिंग करके पास नहीं होना, सही एफर्ट के साथ सेल्फ कंट्रोल बना के एग्जाम में मेहनत करके पास होना है। माइंडफुलनेस, अलर्टनेस रहनी चाहिए, ठीक है। You should be mindful to learn new things and incorporate them to uplift yourself, ठीक है, spiritually as well as mentally, right. इसी के साथ साथ ये जो मेडिटेशन और मीनिंग ऑफ लाइफ है इसके ऊपर कंसंट्रेट करना है, ठीक है। ये आपस में कहीं ना कहीं सारे ये जो एट फोल्ड पाथ्स है ना ये जुड़े हुए हैं। राइट मेडिटेशन कि ध्यान लगाना है, लेकिन ध्यान भी किस तरफ लगाना है, सही चीज की तरफ। सही चीज क्या है, आपके जीवन का उद्देश्य क्या है, उसका ज्ञान। जिसको उसका ज्ञान हो गया ना, जब भी जिस मोमेंट पे आपको अपने जीवन के उद्देश्य के बारे में पता लग गया ना, आप को ऑलमोस्ट मुक्ति मिल गई, ठीक है। जब पता है कि मेरा उद्देश्य है सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट्स को तैयारी में मदद करना, तो जो भी मेरा एफर्ट होगा वो मैं दिल से करूँगा, क्योंकि मुझे पता है मेरा यही काम है, मेरा जन्म ही इसलिए हुआ है, ठीक है। सही सोचूँगा, कुछ द्वेष की भावना नहीं रखूँगा। ये नहीं कि कोई मेरा स्टूडेंट बहुत इंटेलिजेंट हो गया तो मैं उससे जलना शुरू हो गया कि ये मेरे से आगे ना निकल जाए, नो, मेरा जीवन का उद्देश्य ही ये है, ठीक है। तो यहाँ पर राइट मेडिटेशन और अपने मीनिंग को ढूंढना, लाइफ के मीनिंग को ढूंढना, this is a part of eight fold path, ठीक है। अष्टांग मार्ग का ये बड़ा एसेंशियल पार्ट है। The worth of sincere and intelligent man is through right thoughts. जब भी अपना कोई भी काम कर रहे हो, सोच सही होनी चाहिए, ठीक है, बिलीफ सिस्टम सही होना चाहिए। सुपरस्टिशन को अवॉइड करोगे और राइट अंडरस्टैंडिंग फॉलो करोगे। इसका मतलब यह है कि अगर कोई फिनोमिना होता है, ये नहीं कि वो फिनोमिना अगर समझ नहीं लगा तो बस उसमें विश्वास ऐसे ही कर लिया, नहीं, कॉज एंड इफेक्ट को समझना है, राइट अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है और सुपरस्टिशन की तरफ नहीं जाना, ठीक है। दीज आर अष्टांग मार्ग्स, ठीक है। इस अष्टांग मार्ग को आप रिवाइज जरूर कर लेना। एक इंपॉर्टेंट चीज बताता हूं जो थोड़ी सी विचित्र लग सकती है। अब देखो, Gautama Buddha ने ये बात बड़े क्लियरली बताई थी कि इच्छाएँ दुखों का कारण बनती हैं और जब इच्छाएँ पूरी नहीं होती तो मनुष्य जीवन और मृत्यु के साइकिल में बंध जाता है, जिसका बेसिकली मतलब है, ऐसा देखने में लगता है कि शायद देयर इज सोल, लेकिन एक्चुअली Buddhism में सोल इज अ मिथ, ठीक है। और जो ये पुनर्जन्म होता है ना, it's not because of soul, what is it because of? It is because of the ignorance, it is because of the desires and the ignorance related, related to desires, ठीक है। तो सोल जो है वो मिथ है। यहाँ पर जैनिज्म और Buddhism में भी एक बड़ा क्रूशियल डिफरेंस आ जाता है, ठीक है। जैनिज्म सोल में विश्वास रखता है, इवन यूनिवर्सल सोल में विश्वास रखता है, Buddhism सोल को नहीं मानता, ठीक है। ये एक आत्मा में विश्वास नहीं रखता, ये कहते हैं कि जो पुनर्जन्म होता भी है ना, it is because of ignorance, ठीक है। इस इग्नोरेंस की वजह से डिजायर आते हैं और इन डिजायर्स को जब पूरा नहीं होता तभी फिर इंसान दोबारा जन्म लेता है, ठीक है। अगर आपने डिजायर्स के ऊपर कंट्रोल पा लिया तो आपको निर्वाण मिल जाएगा, ठीक है, आपको मुक्ति मिल जाएगी। और इस निर्वाण के लिए मध्य मार्ग, अष्टांग मार्ग के साथ साथ मध्य मार्ग भी सजेस्ट किया जाता है, जिसका मतलब है मध्य मार्ग क्या है? मध्य मार्ग ये जो अष्टांग मार्ग है ना, उसके कैरेक्टर को ये मध्य मार्ग डिफाइन करता है, ठीक है। अब इसमें आज ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, अष्टांग मार्ग डिटेल में समझ लिया। अब इस अष्टांग मार्ग, ठीक है, जैसे मान लो ये मध्य मार्ग है, ये मध्य मार्ग आगे एट स्ट्रीट्स की तरफ निकल रहा है, ठीक है, तो आप इस तरीके से इसको समझ लो, ठीक है। अष्टांग मार्ग इस मध्य मार्ग के ही सब कैटेगरीज की तरह इसको आप समझ सकते हो, ठीक है। अल्टीमेटली दोनों से ही आपको लिबरेशन मिलेगी, निर्वाण की प्राप्ति होगी। इसी के साथ साथ Buddhism वेदा की ऑथेंटिसिटी, वेदों की ऑथेंटिसिटी को भी रिजेक्ट करता है, चैलेंज करता है, ठीक है। ये एज इट इज इनको एक्सेप्ट नहीं करता, राइट। और मैंने जैसा बताया सोल के कॉन्सेप्ट में भी इनको शक है, ठीक है, सोल के कॉन्सेप्ट को भी इतना इजीली मानते नहीं है ये, राइट। तो वेदास को तो रिजेक्ट करेंगे भी, क्योंकि जो इस सीरीज के पहली कड़ी थी जिसमें जैनिज्म के बारे में मैंने बताया, तो ईस्ट इंडिया में जो न्यू रिलीजन ये एक तरीके से इमर्ज हुए थे, तो वहाँ पर ये साफ बात एक आती है। क्या बात आती है? दैट लोग जो वेदों की रिजिडिटी थी उससे परेशान होके वो एक न्यू ऑल्टरनेट रिलीजन या वे ऑफ लाइफ को देख रहे थे। तो वो चीज़ हमें यहाँ पर भी नजर आती है, देखने को मिलती है। चलिए कुछ प्रश्नों का उत्तर देने की कोशिश करते हैं। आप ये सवाल देखिए, इस सवाल का जवाब दीजिए। आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि बुद्धा, ठीक है, बुद्धा के जीवन से कौन से किंगडम्स जो हैं उनके जीवन के साथ एसोसिएटेड हैं। ये देखकर आपको क्लियरली लग सकता है कि जो गंधार है ये तो हमारे आंसर में आना ही चाहिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि हम आर्ट एंड कल्चर में पढ़ते हैं, ठीक है, संस्कृति एवं कला के विषय में हम ये पढ़ते हैं कि गंधारा आर्ट बुद्धा को काफी ज्यादा डेडिकेटेड था। लेकिन आपकी इंफॉर्मेशन के लिए बता दूँ, मैंने आपको बताया भी था कि बुद्धा का जन्म ईस्ट इंडिया में हुआ था, नेपाल के निकट हुआ था। जब उन्होंने प्रचार किया था बौद्ध धर्म का तो वो ईस्टर्न इंडिया के साइड्स में ज्यादा हुआ था, ठीक है, जिसकी वजह से गंधार तो बहुत नॉर्थ वेस्ट की तरफ है, ठीक है। तो यहाँ पर बुद्धा खुद नहीं गए थे, लेकिन उनसे रिलेटेड आर्ट डेवलप हो गया था। तो टू एक्चुअली हमारे आंसर में बिल्कुल नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो हमारा आंसर सी या डी में से बनता है, राइट। और इसमें अवंती भी मैं आपको अगर बताना चाहूँ, अवंती भी जो है ये भी पश्चिम भारत की तरफ पड़ता है थोड़ा, ठीक है। It is a little towards western side of our continent, Indian subcontinent. तो अगेन अवंती के साथ भी बुद्धा का लेना देना नहीं था। अपने जीवन काल में बुद्धा वहाँ पे नहीं गए थे, उनके जीवन उपरांत वहाँ पर बौद्ध धर्म को प्रचारित किया गया, वो बात अलग है। तो इसका करेक्ट आंसर बन जाता है option D, that is three and four. देखिए ये मैप में भी आप देख सकते हैं कि अवंती आप देख सकते हैं कि पश्चिम भारत में है, इवन गंधार ये भी पश्चिम भारत में है, ठीक है। तो वेस्ट साइड में बहुत ज्यादा बुद्धा अपने लाइफ टाइम पे नहीं गए थे। नेपाल में ओरिजिनेट होने के बाद वो उन्होंने ईस्टर्न इंडिया में अपना प्रचार ज्यादा किया था, ठीक है। तो ये सवाल, ये मैप और वो समझ आपके इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में हेल्प कर सकती है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये कह रहे हैं कि निर्वाण को प्रॉपरली कौन सा कॉन्सेप्ट जो है, कौन सी स्टेटमेंट प्रॉपरली डिस्क्राइब कर पा रही है, ठीक है। तो निर्वाण ए ऑप्शन कह रही है extinction of flame of desire, B कह रहे हैं कंप्लीट एनिहिलेशन ऑफ सेल्फ, यानी कि खुद को बिल्कुल ही खत्म कर देना, ये तो नहीं हो सकता। सी कह रहे हैं a state of bliss and rest, ठीक है। तो निर्वाण से वो ब्लिस एंड रेस्ट आती तो है, लेकिन किस प्रकार से आती है वो तो नहीं बता रहा। डी कह रहे हैं mental stage beyond all comprehension, ठीक है, कि सब कुछ समझने के बियॉन्ड भी अगर हमें ज्ञान की प्राप्ति हो जाए तो दैट इज निर्वाण। तो देखो दोस्तों, डिजायर कोर है Buddhism के अलग-अलग कॉन्सेप्ट्स का, कि अगर हमने डिजायर्स को कंट्रोल कर लिया तो हमें मोक्ष मिल जाएगा। तो निर्वाण का कॉन्सेप्ट भी डिजायर के साथ रिलेटेड है। यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन बेस्ट डिस्क्राइब कर रही है इस कॉन्सेप्ट को कि अगर हमने अपने डिजायर, अपनी इच्छाओं की ज्वाला को काबू कर लिया तो हमें निर्वाण की प्राप्ति होगी, ठीक है। तो nirvana is basically extinction of the flame of desires. 2013 में ये सवाल आया था, ए इसका करेक्ट आंसर है। 1998 के इस क्वेश्चन को देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे अष्टांग मार्ग इनमें से किसकी मुख्य विषय बनता है, ठीक है, मेन थीम किसकी है? दीपवंश, दिव्यदान, महापरिनिर्वाण सूत्र या है धर्म चक्र परिवर्तन सूत्र। तो जैसा मैंने आपको बताया था, हमने डिस्कशन के टाइम पे भी किया, क्योंकि अष्टांग मार्ग की जानकारी ही अपने आप में इतनी इंपॉर्टेंट है, तो इसको कवर करते समय भी हमने यही बताया, यही पढ़ा कि धर्म चक्र परिवर्तन सूत्र में हमें अष्टांग मार्ग और फोर नोबल ट्रूथ्स के बारे में पता लगता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन, इसका ऑप्शन डी बनेगा करेक्ट आंसर, ठीक है, डी इसका करेक्ट आंसर बनेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जिस प्रकार 2024 को टारगेट करने के लिए हमारा एक कोर्स है, उसी तरह 2025 के लोगों के लिए भी कोर्स है। फर्क बस इतना है कि 2024 को टारगेट करने वाले कोर्स की वैलिडिटी दो साल की है, लेकिन क्योंकि 2025 के लिए ज़्यादा समय चाहिए तो उस कोर्स की वैलिडिटी तीन साल की है। तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसके भी लिंक मिल जाएंगे और जल्दी आप एनरोल करें, अपने मनी को सेव करने के लिए सी एस लाइव कोड का इस्तेमाल करें। आगे बढ़ते हैं, Buddhism के बारे में और जानकारी जानते हैं, ठीक है। तो मेन आइडियाज की अब हम बात करेंगे, ठीक है। अब मेन आइडियाज में सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि बुद्धा जी ये ज्योति ज्योत कब समाये, यानी कि इनको अपने दहन से, अपने शरीर से मुक्ति कब मिली? नियरली 483 बीसी में, ठीक है, नियरली 483 बीसी में इनको मुक्ति मिल गई थी, जिसको कहते हैं कि महापरिनिर्वाण इनका हो गया था, कि इस दुनिया को इन्होंने छोड़ दिया था। ये कुशीनगर में हुआ था, ठीक है। और इनके महापरिनिर्वाण के बाद ये आवश्यकता महसूस की गई कि जो इनके विचार थे, जो इनके आइडियाज थे, उनको कंपाइल किया जाए ताकि दुनिया तक उनको पहुंचाया जा सके। तो इस उद्देश्य के साथ चार बुद्धिस्ट काउंसिल्स का गठन हुआ, ठीक है, ताकि इनके आइडियाज को कंपाइल करके एक सॉलिड मटेरियल में स्टोर किया जा सके, जिसको कहा जाता था पिताका, ठीक है। पिताका मतलब those books that hold the teachings of Buddha, ठीक है। तो Pitaka is related with Buddhism, ठीक है। मेन बेसिक चीज तो ये पता होनी चाहिए। इसी के चलते जब चार बुद्धिस्ट काउंसिल्स हुए तो वहां पर तीन मेजर पिटाकास इनका कंपाइलेशन हो गया, ठीक है। ये पिताकास कौन से थे? विनय पिताका, सुत्त पिताका और अभिधाम पिताका। एक साथ इन तीन पिताकाओं को त्रिपिताका कहा जाता है, ठीक है। और ये पाली भाषा में लिखी गई हैं, राइट। विनय पिताका ये बेसिकली जो बौद्ध धर्म की मोनास्ट्रीज हैं, ठीक है, बौद्ध धर्म की जो मोनास्ट्रीज हैं उनके कानूनों के बारे में बताती है। और इसके ऊपर जो उच्चारण था, इसका सबसे पहला उच्चारण उपाली ने किया, ठीक है। Upali was basically one of the key disciple of Buddha. Sutta Pitaka की अगर मैं बात करूं कि इसका मेन थीम क्या है, ठीक है, ये तीनों पिताका और इसकी थीम्स के बारे में हमें पता होना चाहिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सुत्त पिताका ये बेसिकली बुद्धा के जो अलग-अलग उपदेश थे उनकी सबसे बड़ी कलेक्शन यहाँ पर मौजूद है, ठीक है। विनय पित-, विनय पिताका में बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज के कानून हैं, सुत्त पिताका में बुद्धा के उपदेशों का एक तरीके से यहाँ पर हमें एक विस्तार मिलता है, एक कंपाइलेशन मिलती है। सुत पिताका को सबसे पहले उच्चारण आनंद ने किया था, ये भी बुद्धा के डिसाइपल थे। अभिधाम पिताका में बौद्ध धर्म के दार्शनिक सिद्धांतों के बारे में व्याख्या की गई है और इसका सबसे पहले उच्चारण राहुल ने किया, ठीक है, राहुल ने किया, जो अगेन बुद्धा के डिसाइपल भी थे। महावंशा और दीपवंशा ये भी कुछ अन्य बुद्धिस्ट टेक्स्ट हैं और इसमें हमें उस समय के श्रीलंका के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन मिलती है और ये भी पता लगता है कि किस प्रकार से Buddhism इंडियन सबकॉन्टिनेंट से श्रीलंका की तरफ भी प्रोपगेट हुआ था। और जो बुद्धिस्ट लिटरेचर स्टोरीज के फॉर्म में मौजूद है और बुद्धा के अलग-अलग बर्थ के बारे में बताता है कि बेसिकली यहाँ पे ये मान्यता हो गई थी कि बुद्धा का ये पहला बर्थ नहीं है, ठीक है, वो बार-बार इस दुनिया में जन्म लेते रहते हैं, तो वो जो स्टोरीज हैं उनको जटाकास कहा जाता है, ठीक है, दे आर कॉल्ड जटाकास। तो जटाकास भी बुद्धिस्ट लिटरेचर के साथ ही एसोसिएटेड है, ठीक है। तो यहाँ पर बुद्धिस्ट काउंसिल की मैंने आपको रेलेवेंस बताई थी और उस रेलेवेंस में जो कंपाइलेशंस हुई थी बुद्धिस्ट लिटरेचर की उसके बारे में मैंने आपको विस्तार से समझाया है। अब आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ पर हुए, किसके पैट्रोनाइजेशन के अंडर हुए, इनके चेयरमैन कौन थे और मेन डेवलपमेंट इस बुद्धिस्ट काउंसिल में क्या हुई, इस टेबल से आप जान सकते हैं। जैसे कि पहला काउंसिल राजगिरी में हुआ, महकसप यहाँ पर इनके चेयरमैन थे और अजात शत्रु, राजा अजात शत्रु ने इनको पेट्रोनाइज किया था। यहाँ पर विनय पिटक और सुत पिटक में बेसिकली इनकी इस लिटरेचर की यहाँ पर डेवलपमेंट हो गई थी। सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल वैशाली में हुआ था, सब्बाकामी यहाँ पर चेयरमैन थे और काल अशोक इन्होंने पेट्रोनाइज किया था। यहाँ पर बौद्ध धर्म के फॉलोअर्स जो थे वो बेसिकली डिवाइड हो गए थे स्थविरा मदन और महासंगिकाओं में, ठीक है, स्थविरा मदन और महासंगिका, इसमें बौद्ध धर्म की डिवीजन हो गई थी। थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल 250 बीसी में हुआ था, मोगालीपुत्ता तीसा ये चेयरमैन थे, ठीक है, और अशोक, राजा अशोक ने थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल इसको कन्वीन करवाया था, राइट। यहां पर अभिधाम पिताका ने भी अपना अस्तित्व धारण कर लिया था और तीनों पिताका जब आ गए तो त्रिपिटका का निर्माण थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल के समय पर पूर्ण हो गया था और ये पाली भाषा में था, ठीक है। तो सारे बुद्धिस्ट काउंसिल में से थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल सबसे इंपॉर्टेंट है अशोक की वजह से और त्रिपिटका जब कंप्लीट हो गया उसकी वजह से। फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल ये कश्मीर में हुआ था, ठीक है, जगह का नाम है कुंदवलन, ठीक है, कुंदलवन या फिर तिसक, ठीक है, इस प्रकार से इस जगह को जाना जाता था उस समय पर। 72 एडी में हुआ था। वासुमित्र यहाँ के चेयरमैन थे और वासुमित्र के डिप्टी थे अश्वघोष और राजा कनिष्क ने ये बुद्धिस्ट काउंसिल पेट्रोनाइज किया था, यानी कि स्पॉन्सर किया था। यहाँ पर Buddhism हीनयान और महायान में डिवाइड हो गया, ठीक है। अब हीनयान यानी कि हमने देखो सबसेक्ट की बात इन बुद्धिस्ट काउंसिल में कर ली तो हीनयान को समझ भी लेते हैं। हीनयान है क्या? हीनयान जैसे कि आप नाम से जान सकते हैं, हीन का मतलब होता है छोटा और यान का मतलब होता है वाहन, ठीक है, तो इसका मतलब है लेसर व्हीकल। तो हीनयान जो है हीनयान बौद्ध धर्म की ओरिजिनल टीचिंग्स को प्रीच करता है। ये सभी बौद्ध स्कूल के सबसेक्ट जो हैं, Buddhism के सबसेक्ट हैं, उनमें से सबसे ज्यादा ऑर्थोडॉक्स है, रिजिड है, ठीक है। आइडल वर्शिप में ये नहीं बिलीव करता। Buddhism में यहां से ये पता लगता है कि स्टार्टिंग में आइडल वर्शिप में बिलीव नहीं किया जा सकता, नहीं किया जाता था, ठीक है। आपने देखा भी था कि सुपरस्टिशन में बिलीव करने को नहीं कहते थे वो, तो idol worship to some extent is superstition, ठीक है। बट ग्रेजुअली वो आइडल वर्शिप की फिलोसफी बीच में आ गई, क्योंकि उसमें लॉजिक ये यूज किया जाता था कि अगर ध्यान करने के लिए एक प्रतिमा का सहारा लेना पड़े तो क्या गलत है उसमें, ठीक है। तो इनिशियली हीनयान में और Buddhism में नहीं यूज होता था, तो हीनयान ऑर्थोडॉक्स होने की वजह से इमेज वर्शिप में बिलीव नहीं करता था, राइट। इसी के साथ साथ इंडिविजुअल साल्वेशन में, ठीक है, ये मानते थे, राइट। इंडिविजुअल, हर इंसान की खुद की जो मोक्ष की प्राप्ति है वो कैसे हो सकती है, कड़ा अनुशासन धारण करके, ठीक है, अनुशासन का पालन करके, ध्यान लगाकर, राइट। और हीनयान का अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव यही था कि इंडिविजुअल निर्वाण की प्राप्ति करे, ठीक है, अपनी इच्छाओं के ऊपर काबू करके वो निर्वाण की प्राप्ति करे। हीनयान के अंडर भी दो सबसेक्ट थे, स्थविरवाद, ठीक है, इसको थेरावड़ा, थेरावाद भी कहा जाता है, ठीक है, थेरावदा, ये भी कई बार प्रोनाउंसिएशन में कुछ फर्क होता है, तो थेरावदा इसको कहा जाता है। हीनयान के स्कॉलर्स पाली भाषा का प्रयोग करते थे अपने मैसेज को जनता में प्रीच करने के लिए। और अशोक, राजा अशोक, ये हीनयान सेक्ट को प्रमोट करते थे या पेट्रोनाइज करते थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, क्योंकि आपसे स्टेटमेंट ये पूछी जा सकती है कि अशोक महायान को और हीनयान को बराबरी से सपोर्ट करते थे। ऐसा नहीं है, हीनयान को सपोर्ट करते थे क्योंकि अशोक के समय पर महायान अभी अस्तित्व में आया ही नहीं था, वो बहुत बाद में बनेगा, ठीक है। हीनयान स्कूल में, राइट, जो आज की डेट में हीनयान स्कूल अपने ओरिजिनल फॉर्म में वो नॉन एग्जिस्टेंट हो चुके हैं, क्योंकि उसके बाद महायान स्कूल आया, वो थोड़ा लिबरल स्कूल था और Buddhism बहुत ज़्यादा इम्प्रोवाइज हो चुका है, ठीक है। तो ये ऑर्थोडॉक्स स्कूल आज की डेट में हमें बहुत लगभग ना के बराबर मिलते हैं। So these are some important points related to Hinayana. अगर हम महायान की बात करें, it is called greater vehicle. Hinayana के मुकाबले ज़्यादा लिबरल है, ठीक है, इसमें बहुत ज़्यादा ऑर्थोडॉक्स नहीं है, ये बहुत ज़्यादा रिजिड नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर Gautama Buddha की हेवनलीनेस के वो स्वर्ग से उन्होंने जन्म लिया है, उसके ऊपर विश्वास रखते थे। बोधिसत्वास के बारे में ये बात करते हैं, ठीक है, और इनका गोल है स्पिरिचुअल अपलिफ्टमेंट। मोक्ष की प्राप्ति के बजाय ये लोग आत्मा के उत्थान के ऊपर ज्यादा फोकस करते हैं, ठीक है। और इमेज वर्शिप शुरू हो गई थी, तो हम जानते हैं कि बोधिसत्वा जो हैं ये बेसिकली इमेजेस हैं उन उन बेसिकली उन एंटिटीज की जिन्होंने Buddhism को फॉलो करने का एकदम से संकल्प लिया और अपने जीवन का उद्देश्य बना लिया कि हम बुद्धा की टीचिंग्स को, उसकी फिलोसफी को प्रोपेगेट करेंगे। तो बोधिसत्वा, ठीक है, एम्बॉडीमेंट ऑफ बोधिसत्वा, यहाँ पर इमेज वर्शिप हो गई थी, तो महायान इमेज वर्शिप में बिलीव करते हैं। ये सबसे बड़ा डिफरेंस है between Hinayana and Mahayana. Concept of Bodhisattva ये महायान Buddhism का ही रिजल्ट है, राइट। और इनका मानना था कि ये जो यूनिवर्सल लिबरेशन है ना, मतलब जितने भी जीव जंतु हैं उनकी जो सफरिंग है उससे उनको निजात दिलानी है, ठीक है। और ये निजात स्पिरिचुअल अपलिफ्टमेंट से हो सकती है। अपने विचारों की अभिव्यक्ति के लिए इन्होंने संस्कृत भाषा का प्रयोग किया और इनके जो प्रोमिनेंट टेक्स्ट हैं वो हैं लोटस सूत्र और महावंशा। लोटस सूत्र में एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिसको छह परामिता कहा जाता है, ठीक है। ये छह परामिता बेसिकली वो सिक्स वर्च्यूज हैं जिससे कि एक परफेक्ट ह्यूमन बीइंग बन सकता है, ठीक है। इनका ऑब्जेक्टिव क्या था? स्पिरिचुअल अपलिफ्टमेंट। इस स्पिरिचुअल अपलिफ्टमेंट के लिए ये सिक्स वर्च्यूज इन्होंने बता रखी हैं, ठीक है। ये कहां पे बता रखी हैं? लोटस सूत्र में, कमल सूत्र में, ठीक है। तो दान यानी कि आप जानते हैं दक्षिणा देना, जेनरोसिटी दिखाना, शील यानी कि कैरेक्टर, लबसना का लोगो या मोटो है शीलम परम भूषणम, that character is the most adornable jewel of ourselves, ठीक है। तो शील मतलब वर्च्यू, मोरालिटी, डिसिप्लिन या आपका कंडक्ट, उसको शील कहा जाता है। शांति, धैर्य बनाई रखिए, टॉलरेट करना सीखिए, ठीक है। आप में क्षमता होनी चाहिए कि जो चीज आपको नहीं भी पसंद उसको भी आप टॉलरेट कर पाते हैं। वीर यानी कि एनर्जी, डिलिजेंस, विगर, एफर्ट, ध्यान, ध्यान मतलब कॉन्सेंट्रेट करने की क्षमता होनी चाहिए आप में। और प्रज्ञ, प्रज्ञ मतलब विजडम, सांसारिक ज्ञान, उसकी अभिव्यक्ति और उसको ग्रहण करना इज नेसेसरी, ठीक है। प्रज्ञ is one of the part of six paramita, और इन परामिता को ग्रहण करके आप स्पिरिचुअल अपलिफ्टमेंट अपनी कर सकते हैं। महायान में बोधिसत्व का भी कॉन्सेप्ट है, तो बोधिसत्व बेसिकली वो है जिसने बोध चित्त को धारण कर लिया। चित्त मतलब बुद्धि, बोध मतलब बुद्धा से जुड़ी हुई बुद्धि को धारण कर लिया, ठीक है। वो बुद्धाहुड की यानी कि बुद्ध की शरण में जा चुके हैं और सभी सेंटिएंट बीइंग, सेंटिएंट बीइंग का मतलब होता है वो सारे जीव जंतु जिनमें भावनाएं हैं, ठीक है। तो इसमें आ, कुछ नॉन लिविंग थिंग्स नहीं आएंगी, ठीक है। भावना किसमें होती है? पशुओं में, इंसानों में, ठीक है। तो इनके बेनिफिट के लिए इन्होंने अपने जीवन को समर्पित कर दिया है और समस्त संसार को लिबरेट करना है इन्होंने, ठीक है, जन्म मरण के साइकिल से लिबरेट करना है, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट महायान Buddhism में हमें नजर आता है, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट बोधिसत्वास के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आप बोधिसत्वास को समझने में थोड़ी सी अगर दिक्कत आ रही है ना, तो इजी भाषा में अगर मैं बोलूं तो आप ये समझ सकते हैं कि जैसे ये बुद्धा मेन डाइटी थे Buddhism में, बोधिसत्वास सब डाइटी की तरह भी आप मान सकते हैं, ठीक है। They were the sub deities, ठीक है। ये डिसाइपल्स आप समझ लीजिए Buddhism में बहुत इंपॉर्टेंट डिसाइपल, जैसे सिखिज्म में पांच प्यारे थे, ठीक है, उस प्रकार से भी आप समझने के लिए कंसिडर कर सकते हैं। हालांकि बिल्कुल डायरेक्ट लिंक बनाना गलत होगा, बट फिर भी समझने के लिए आप ये कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें अवलोकितेश्वर के बारे में बात करते हैं। ये जो बुद्धा के जब चित्र बनते हैं, ठीक है, जब महायान में बुद्धा के चित्र बनने शुरू हुए थे, उसमें one of the three deities Avalokiteshvara थे, ठीक है, अवलोकितेश्वर थे। इनको अगर आप इनका चित्र देखेंगे तो, तो ये कमल धारण किए हुए रहते हैं, ठीक है, इनके हाथ में लोटस होता है, इनको पद्म पानी भी कहा जाता है। अजंता केव्स में इनकी इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स भी हमें मिलेंगी। और सभी बोधिसत्व में इनको सबसे ज्यादा मानते हैं लोग, ठीक है, इनको सबसे ज्यादा ये पूजनीय माने जाते हैं, ठीक है। He is also called as Bodhisattva of compassion, दया भाव है इनमें, राइट। ये दुनिया की दुख दर्द को सुनते हैं और मदद भी करते हैं, ठीक है। उनके जितने भी लोग हैं, जितने भी लोग हैं जो अपना दुख दर्द बता रहे हैं, उनकी मदद करने के लिए ये आते हैं, ठीक है, इसलिए सबसे ज्यादा इनको माना जाता है। थेरावाद Buddhism में कंबोडिया में इनको लोकेश्वरा भी कहा जाता है, राइट। और कुछ जगहों पर, कुछ पेंटिंग्स में इनको एक फीमेल की तरह भी डिपिक्ट किया गया है, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इनके बारे में। और एक माना, एक बहुत प्रचलित मान्यता है कि जो दलाई लामा है, ठीक है, he is known to be like Avalokiteshvara का एक अवतार है दलाई लामा, ठीक है, ये भी एक मान्यता है। वज्रपानी की बात करते हैं, ये भी जो तीन मेन डाइटीज रहती हैं बुद्धा के पास उनमें से एक है। अजंता के इसमें इनकी भी पेंटिंग्स हैं और आप इनकी इमेज देख सकते हैं, थोड़ा रौद्र रूप है इनका, ठीक है। तो इनका ये मान्यता है कि मतलब ये he is not basically compassion से थोड़ा अलग है ये, इनमें बहुत सारी शक्तियां हैं, ठीक है। बुद्धा की शक्तियों के साथ साथ इनमें जो पांच तथागत होते हैं उनकी भी शक्तियां हैं। ये पांच तथागत क्या हैं? विरोचना, अक्षोभ्या, अमिताभ, रत्न संभवा और अमोघ सिद्धि, ठीक है। ये पांच तथागत बेसिकली एक अल्टीमेट बौद्ध फॉलोअर, ठीक है, वो ये वो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ठीक है। तो इनके अंदर ये सारी शक्तियां हैं, राइट। मंजूश्री की अगर हम बात करें, he is another deity around Buddha, protective deity. Buddha के साथ इनकी भी इमेज हमें मिलती है, अजंता के उसमें इनकी भी पेंटिंग मिल जाएगी। ये बोधिसत्व हैं विजडम के, ठीक है। ये मेल बोधिसत्व हैं, कई बार देखने में ये लग सकता है कि फीमेल बोधिसत्व की तरह इनको रिप्रेजेंट किया जाता है, but he is actually male Bodhisattva. And इनको और पद्मपानी को कैसे डिफरेंशिएट कर सकते हो? इनके हाथ में तलवार है, ठीक है, पद्मपानी के हाथ में लोटस होता है, ठीक है। तो ये आप इस प्रकार से समझ सकते हैं। हीनयान महायान के बाद थेरावाद Buddhism के बारे में बात करते हैं, ठीक है। इसका मतलब है elder monks, school of elder monks. तो थेरावाद Buddhism का अल्टीमेट जो एम है वो है कि हमने दुनिया के कलेशों को खत्म करना है, दुनिया के कलेशों को खत्म करके हमने निर्वाण की प्राप्ति करनी है, और ये हम करेंगे अष्टांग मार्ग को फॉलो करते हुए, ठीक है। और ये करके हम जन्म और मृत्यु के कलेश से बच जाएंगे, ठीक है। तो ये जो पांच कलेश Buddhism में बताए जाते हैं ये आपके सामने है, ठीक है। अस्मिता, जिसका मतलब है ईगो, ठीक है, सेल्फिश होना, मैं, that is one of the कलेश। द्वेष, यानी कि जो चीजें हमें पसंद नहीं है उसके खिलाफ नफरत का भाव रखना, जबकि उल्टा क्या है, टॉलरेंस होनी चाहिए। अभिनिवेश, अभिनिवेश मतलब वो डर कि हम, हमारी मृत्यु कभी ना कभी होगी, we can lose our life, ये डर नहीं होना चाहिए, ठीक है। जो आया वो जाएगा, इसको एक्सेप्ट करके चलो, जीवन जियो, ठीक है। अविद्या, अविद्या मतलब इग्नोरेंस, ठीक है, इस इग्नोरेंस की वजह से बाकी सारे कलेश आते हैं। राग, राग मतलब अटैचमेंट, ठीक है, हमारी किसी चीज के साथ जो अटैचमेंट है वो भी कलेश का कारण बनती है, वो भी कि एक पर्टिकुलर कार के साथ अटैचमेंट होगी, क्या ये इच्छा कि मुझे वो कार मिल जाए, तो ये भी कलेश का कारण बनती है। तो ये कलेश थेरावाद Buddhism में डिफाइन किए गए हैं, ठीक है। और इसमें समत और विपासना ये एक इंटेग्रल पार्ट है थेरावाद Buddhism का, ठीक है। It is an integral part of Theravada Buddhism's way to follow the Ashtanga Marga. समत का मतलब होता है कि हम अपने मानसिक, हम मानसिक रूप से शांत रहें, अपने मन को शांत रखें। और विपासना का मतलब है कि अपनी एग्जिस्टेंस के तीन सत्यों के बारे में बिल्कुल अवेयरनेस होना कि हम परमानेंट नहीं है, इम्परमेंस है, इम्परमानेंस है हमारी, ठीक है, सफरिंग होती है, ठीक है, और नॉन सेल्फ, ठीक है, नॉन सेल्फ मतलब कि हम ही हम नहीं है, हम एक बहुत बड़ी ताकत है जो हम सबको चला रही है और हम उसका एक बड़ा छोटा सा पार्ट है, ठीक है। सोल की बात नहीं कर रहा, लेकिन एक यूनिवर्सल एक एंटिटी है जो चलाती है, तो basically there is much beyond ourselves, ठीक है। तो थेरावाद Buddhism में समत और विपासना इनके ये मीनिंग्स हैं। डायरेक्ट मैच टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अगर थेरावाद Buddhism की फंडामेंटल फिलोसफी की बात करें तो यहाँ पर विभजवाद एक बहुत कोर कॉन्सेप्ट है। विभजवाद विभज से बना है, जिसका मतलब है विभाजन करना, ठीक है। जो डिस्टिंक्शन कर सके that is called a person who has the ability of विभजवाद, ठीक है। तो डिस्टिंक्शन करने की क्षमता होनी चाहिए, राइट right, तो इसमें एक मेजर ट्रीटीज है विशुद्धि मार्ग, ठीक है, जिसका मतलब है path of purification. It is one of the greatest treatise on Theravada Buddhism. Buddha Ghosh ने इसको लिखा है, फिफ्थ सेंचुरी एडी में लिखा था, श्रीलंका में इसका कंपाइलेशन हुआ था, राइट। इसके अंदर सत विशुद्धि के बारे में बताया गया है, ठीक है, सत विशुद्धि के बारे में विशुद्धि मार्ग में बताया गया है, विच इज बेसिकली कि किस तरीके से हम अपने आप को सात स्टेजेस में प्योरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी थेरावाद Buddhism का एक बड़ा ही क्रूशियल पार्ट है। कुछ और फैक्ट्स अगर मैं बताऊं थेरावाद Buddhism के बारे में, तो पाली इनकी सेक्रेड भाषा है, ठीक है। इट इज अ सब या successor school of Hinayana Buddhism, ठीक है। हीनयान Buddhism का ये सक्सेसर स्कूल है। 35.8% बुद्धिस्ट जो हैं दुनिया में वो थेरावाद Buddhism को फॉलो करते हैं और South East Asian countries majorly Theravada Buddhism के साथ एसोसिएटेड है, ठीक है। So these are some facts. Navayana Buddhism की अगर मैं बात करूं तो इसको बी आर अंबेडकर जी ने प्रपाउंड किया था। जितने Buddhism के जो नॉर्मल स्कूल्स हैं उससे काफी अलग हैं। यहाँ पर Buddhism की मेन फिलोसफीज को इन्होंने बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया था और इनका मानना था, इन्होंने Buddhism को इंटरप्रेट किया as class struggle and social equality. इनका मानना था कि मोक्ष, एनलाइटनमेंट, मेडिटेशन, आफ्टर लाइफ, संसार वगैरह इसमें नहीं, Buddhism stands for class struggle. कि उस टाइम पर वैदिक रिलीजन जब चल रहा था तो जो रिजिडिटी आ गई थी वर्ण व्यवस्था के कारण, तो बौद्ध धर्म और लॉर्ड बुद्धा उस क्लास स्ट्रगल को रिप्रेजेंट करते हैं। इक्वालिटी को लाने के लिए उन्होंने अपना पूरा जन्म समर्पित कर दिया था, अपना पूरा जीवन। तो नवयान Buddhism जो बी आर अंबेडकर के फॉलोअर्स ने एक तरीके से फॉलो किया था, so it is basically about that, right. कुछ क्वेश्चंस करते हैं ताकि हमें पता लग जाए कि हमें कितनी समझ आई है इन कॉन्सेप्ट के बारे में। थोड़े डिफिकल्ट लग सकते हैं दोस्तों ये कॉन्सेप्ट जैनिज्म Buddhism के में, बेसिकली थोड़ा Buddhism थोड़ा सा मुश्किल लगता है बच्चों को, बट मैं सजेस्ट करूंगा कि इस पीडीएफ को एक बार फिर से रिवाइज करोगे, वीडियो को चाहे तो फिर से देख लेना, तो आपको काफी अच्छी क्लैरिटी मिल जाएगी, ठीक है। So who among the following presided over Buddhist council during the reign of Kanishka in Kashmir? बहुत ईजी क्वेश्चन है, हमने टेबल में सीखा था, ठीक है। तो वासुमित्रा बैठे थे, ठीक है, वासुमित्रा चेयरमैन थे। With reference to religious history of India consider the following statements. तीन स्टेटमेंट्स हैं और आपको करेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करनी है। स्टेटमेंट वन कह रही है the concept of Bodhisattva is central to Hinayana sect of Buddhism. ये ठीक होगा कि गलत होगा? ये गलत होगा। बोधिसत्व में इमेज वर्शिप स्टार्ट हो गई है और हीनयान मैंने बताया था कि बहुत ज्यादा रिजिड स्कूल है, इमेज वर्शिप में बिलीव नहीं करता था। तो वन जहां पे आ रहा है कर दो एलिमिनेट, टू यहां से पता लग रहा है कि बिल्कुल सही है, ठीक है। और थर्ड कह रहा है कि Bodhisattva delays achieving his own salvation to help all sentient beings on their path to it. ये भी बिल्कुल सही है, इसकी भी बात की गई थी, ठीक है। तो बी इसका करेक्ट आंसर है, राइट। इसके बाद Mahayana Buddhism, the Bodhisattva Avalokiteshvara is also known as Vajrapani, Manjushri, Padmapani या मैत्रेय। हमने ये पढ़ा था, अवलोकितेश्वर के हाथ में कमल का फूल है तो उनको क्या कहा जाता है? पद्मपानी, ठीक है। मंजुश्री के हाथ में तलवार है और वज्रपानी जो है वो रौद्र रूप वाले बोधिसत्व हैं। तो correct answer option C, right. अब कुछ मुद्राएं हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बनती हैं, ठीक है। तो बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई सबसे इंपॉर्टेंट मुद्राएं ये हैं। धर्मचक्र मुद्रा इस प्रकार से दिखती है, ठीक है, इस प्रकार से, लाइक दिस, ठीक है। इफ आई शो यू, इस प्रकार से धर्मचक्र मुद्रा बनती है। ये बेसिकली रिप्रेजेंट करती है टीचिंग व्हील ऑफ धर्मा, और ये लॉर्ड बुद्धा ने जो अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था उसका प्रतीक है। ध्यान मुद्रा इस प्रकार से, ठीक है, ऐसे हाथों को हाथों पे रख के ऐसे ट्रायंगल बनाते हैं। So basically it forms, it symbolises the trinity of Sangha, monks, Buddhist monks की community, Dharma and Buddha, right. So this is ध्यान मुद्रा। और भूमि स्पर्श मुद्रा बेसिकली ऐसे है। भूमि स्पर्श मुद्रा बेसिकली है कि जब लॉर्ड बुद्धा को एनलाइटनमेंट हुई थी तब उन्होंने इस मुद्रा में भूमि को स्पर्श किया था कि धरती मेरी इस एनलाइटनमेंट की साक्षी है, वो विटनेस है, राइट। तो भूमि स्पर्श मुद्रा इस प्रकार से आप देख सकते हैं। ये क्वेश्चन करते हैं, Lord Buddha's image is sometimes shown with the hand gesture called Bhumi Sparsh Mudra. 2012 में ये पूछा गया था, बताइए क्या आंसर हो सकता है इसका, ठीक है। स्टेटमेंट वन कह रही है Buddha's calling of earth to watch over Mara and to prevent Mara from disturbing his meditation. Buddha's calling of earth to witness his purity and chastity despite temptations of Mara. Mara मतलब वो temptation, Maya. Buddha's reminder to his followers that they all arise from earth and finally dissolve into earth and thus life is transitory. ये गलत है। और डी ऑप्शन कह रही है कि ए और बी दोनों करेक्ट हैं, तो हमारा करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी है, ठीक है। यहां पर बुद्धा ने अर्थ को माया को रोकने के लिए नहीं बुलाया था, बुद्धा ने धरती को विटनेस करने के लिए बुलाया था कि देखो माया के ऊपर मैंने विजय पा ली, तो आप विटनेस कीजिए। तो बी करेक्ट आंसर यहाँ पर बनेगा, ठीक है। तो ये कुछ रीजंस हैं डिक्लाइन के Buddhism के। बेसिकली टुवर्ड्स जैसे जैसे हमारा प्राचीन भारत आगे बढ़ा था, फर्स्ट सेंचुरी एडी ऑनवर्ड्स भगवतिज्म और ब्राह्मणाइजेशन, ठीक है, ब्राह्मणिज्म और भगवतिज्म ये रिवाइव होना स्टार्ट हो गए थे, ठीक है। इसमें चैतन्य महाप्रभु और बहुत सारे सेजेस का, शंकराचार्य एटसेट्रा और सेजेस का भी कंट्रीब्यूशन रहा था, ठीक है। तो डेफिनेटली हिंदुइज्म या वैदिक रिलीजन में जो रिफॉर्म्स हुए वो एक कारण था जिससे कि Buddhism की पॉपुलैरिटी थोड़ी सी कम होना स्टार्ट होगी। बौद्ध धर्म में आगे जाकर संस्कृत का इस्तेमाल करने जाने लग पड़ा, जिसकी वजह से आम मासेज उसके साथ कनेक्ट नहीं हो पाए, ठीक है। पाली को इन्होंने छोड़ दिया, संस्कृत को फॉलो करना शुरू कर दिया, ठीक है। एंड ये माना जाता है कि फिफ्थ और सिक्स सेंचुरीज में कुछ अटैक्स हुए थे, हुन्स द्वारा जो अटैक हुए थे, और ट्वेल्थ सेंचुरी में जो टर्किश इन्वेडर्स आए थे उन्होंने कई मोनेस्ट्रीज भी डिस्ट्रॉय की, उससे भी बौद्ध धर्म डिक्लाइन पे आ गया। इन सारे फैक्टर्स के इंटरप्ले से Buddhism इंडिया में डिक्लाइन हो गया, ठीक है। ये क्वेश्चन करते हैं, some Buddhist rock cut caves are called chaityas while others are called vihara, ठीक है। हम जब किसी रेजिडेंशियल सोसाइटी में रहते हैं तो उसके नाम के आगे विहार लगता है, तो that is basically residence park. और चैत्य जो है, ठीक है, चैत्य किसको कहेंगे? मोनेस्ट्री को, ठीक है। और विहार किसको कहेंगे? जिस जगह पे रहते हैं। तो बहुत इजीली आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन बी बनेगा, ठीक है। B will be the correct answer, ठीक है। मैं चाहूँगा कि आप वीडियो को पॉज करके इसको सॉल्व करने की कोशिश करना, तभी ये पता लगेगा। इसको देखो, 96 में क्वेश्चन पूछा गया था, which of the following were common to both Buddhism and Jainism, ठीक है। तो क्या आंसर होगा? फर्स्ट कह रहे हैं avoidance of extremities of penance and enjoyment. क्या जैनिज्म में एक्सट्रीमिटीज ऑफ पेनेंस और एंजॉयमेंट को अवॉइड करने को कहा जाता था? नो, वो तो बल्कि उसको प्रमोट करते थे। जैनिज्म आपने देखा है बहुत ज्यादा रिजिड रिलीजन था इन कंपैरिजन टू Buddhism, ठीक है। तो ये दोनों का कॉमन नहीं है, ठीक है। वन हटा दो, सारी ऑप्शंस आपकी एलिमिनेट हो जाएँगी, करेक्ट आंसर आ जाएगा। Indifference to authorities of Veda, yes, दोनों ने चैलेंज किया था वैदिक अथॉरिटी को। Denial of efficacy of rituals, yes, ये रीजन था ये जिसकी वजह से ये दो रिलीजियस ऑर्डर्स अस्तित्व में आए थे। Non injury to animal life, ये भी ट्रू है, दोनों में ये चीज थी, ठीक है। हाँ, फर्क इतना था कि जैनिज्म ज्यादा रिजिडली इसको फॉलो करते थे। देखो 2012 में सेम क्वेश्चन थोड़े अलग फॉर्म में दोबारा रिपीट हो गया, तो ये चीज हमें बताती है कि कितना प्यार है यूपीएससी को इस टॉपिक से, ठीक है। तो सेम क्वेश्चन स्टेटमेंट्स चेंज हो रखी हैं, अगेन इसमें फर्स्ट नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो जहां जहां फर्स्ट आ रहा है फिर से हमने एलिमिनेट किया, हमारा आंसर आ गया, ठीक है। So correct answer option B इसका बन जाता है, राइट। सो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आज के इस सेशन से हमने थोड़ा सा इसको जल्दी किया सेशन को, because this was basically a revision session, ठीक है। अगर आपने थोड़ा सी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन अगर जाननी है तो मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, वहां पर मैं कुछ पीडीएफ आपके साथ शेयर कर दूंगा जिससे कि आप एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं इस टॉपिक से रिलेटेड। और StudyIQ के बहुत सारे कोर्सेज हैं जिससे आप अपनी UPSC IAS की तैयारी को बहुत अच्छे से फॉलो कर सकते हैं। एंड उसमें एनरोल करने के लिए I would suggest कि आप मैक्सिमम डिस्काउंट लें और मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए जो कोड आपको यूज करना है वो है C S live. Wish you all the best friends, मिलते हैं आप आपसे अगली वीडियो में।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।